हलो स्टूडेंट्स मेरा नाम दीपरतिवारी है और ग्यानदीप की वीडियो सीरीज में वन शॉट वीडियो सीरीज में आज हम काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं आप वन शॉट में जितनी भी आपके नुमेरिकल हैं एकनामिक stun-ब्रोज में उसको हम आज यहां पर उनकी फॉर्म्मलाज को डिसकस करने वाले हैं ध्यान रखेगा नुमारिकल काफी प्रॉब्लम को फॉर्म्मलाज होती बच्चों को फॉर्म्म्ला याद नहीं होते हैं fällt ग्लेकल को प्योब्लम होती है कुदि Numerical के chapter है क्या क्या, जो हमें यहाँ पर पढ़ने है, आपको बताए, concept of revenue, यह आपका numerical based topic है, chapter है, next है आपका concept of cost, production function, elasticity of demand, नेक्स्ट है ट्योरी ओफ सप्लाई यह फाइफ चैप्टर्स ऐसे हैं जिनमे निमरिकल आते हैं जो बच्चों को बता होना चाहिए तो वन बाई वन हम इनको बिना देरी की वे स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम डिसकस करते हैं कंसेट आफ डिमान déjà की निम्रक्व के फॉर्म्ला क के बारे में कंसेट आफ रिवैन्यू ठीक है देखो सबसे पहले सबसे पहले जो निमारिकल का टॉपिक दिसकस करने पानी है उसका नाम है कंसेट ओ रिवैन्यू रिवैन्यू का बता वादक आपको पता ही है Q का मतलब होता है quantity Next आपका AR AR का मतलब होता है average revenue Next अगर आपको AR निकालना है तो आप TR को Q से divide करोगे यानि TR upon Q और अगर आपको TR निकालना है तो आप AR में Q को multiply करेंगे ठीक है एक बात और Next MR MR को हम क्या बोलते है marginal revenue और in case अगर हमें MR calculate करना है तो TR N minus TR N minus 1 और TR N plus 1 minus TR N इसका मतलब यह हुआ कि बाग वाली term में से नीचे वाली उपर वाली term आप TR की minus करते जाओगी तो आपका MR आता जाएगा ठीक है और हाँ अगर आप MR को plus करते हैं MR को add करते हैं तो आपका TR आएगा यानि MR को उपर से अगर प्लस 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 करते जाते हैं तो आपका total revenue आता है इसके साथ साथ TR निकालने का एक formula और भी है उसे हम price into demand कहते हैं और इबाद ध्यान रखेगा जो price है वो equal to AR होता है लेकिन अगर फिर भी आपको AR calculate करना है तो TR को आप demand से divide करेंगे ठीक है तो ये हो गए आपके numerical की formulas जो revenue के chapter पे आपको आने चाहिए ठीक है अब हम लोग next chapter पे आते हैं next chapter है हमारा production function इसके भी numerical को करने के लिए कुछ terms है जो आपको बता होनी चाहिए जैसे TP TP को हम total product कहते है या total production कहते है Q का मतलब होता है quantity next है आपका AP यानि average product और अगर आपको AP calculate करना है तो TP को क्यों से divide करेंगे ठीक है ध्यान लखेगा सब कुछ same है सारी term same है सिर्फ R की जगा पर क्या जाएगा P यानि production और अगर आपको यहां से TP निकालना है तो आप AP में Q को multiply करोगे ठीक है next हम मात करते है MP MP का मतलब होता है marginal product और MP को calculate करने का तरीका same TP N minus TP N minus 1 इसका मतलब हो है कि TP के second term में से first term third term में से second तो MP आप नीचे वाली term में से उपर वाली term को subject करते जाओगे तो आपका TP calculate होगा ठीक है और हाँ अगर आप sigma MP करते हैं तो आपका क्या जाएगा TP यानि MP को plus करते जाओगे तो आप TP calculate कर लोगे ठीक है तो यहाँ पर जाके आपका production function के भी numerical के formula हो जाते हैं next हम बात करते हैं concept of cost यहीं पर समझते हैं देखो concept of cost के बारे में अगर मैं बताओ आपको तो concept of cost काफी important chapter है ध्यान लगना और definitely इसके numerical तो आने के full proof chances है तो और काफी थोड़ा सा enlarged chapter है इनके compare में काफी formulas है आपको पता होना चाहिए तो इससे ध्यान से देखिएगा ठीक है इसके भी कुछ formulas के concept है कुछ terms है जो आपको पता होनी चाहिए जैसे यानि average cost और अगर आपको AC calculate करना है तो TC upon Q और अगर आपको TC निकालना है तो AC into Q नेक्स नम बात करते है TC को calculate करने का तरीका TFC plus TBC भी होता है यहाँ पर TFC का मतलब क्या है total fixed cost ध्यान में बखिएगा TFC का मतलब total fixed cost है यानि वो cost जो always fixed रहती है ठीक है और TBC का मतलब यहाँ पर total variable cost है और अगर मैं यहाँ से TBC को calculate करूँ तो TC minus TFC यानि TC में से अगर हम TFC को minus करेंगे तो TBC आ जाएगा और next ऐसे ही सेम अगर हमें TFC निकालना है तो TC में से TBC को minus करना पड़ेगा ठीक है तो आपने यह देखा next हम बात करते हैं यहाँ पे एक और term AC equal to AFC plus ABC ओके अगर हम यहाँ पे AFC की बात करें तो AFC होता क्या है average fixed cost ओके और ABC क्या होता है average variable cost यानि AC cost का average जो change होती रहती है अगर हमें यहाँ से ABC निकालना है तो हम क्या करेंगे AC में से AFC minus और अगर आपको AFC चाहिए तो आप AC में से ABC minus करोगे और एक बात और अगर आपको AFC चाहिए हो गया अगर आपको AFC निकालना है तो TFC upon Q ABC निकालने के लिए TVC upon Q जबकि ABC निकालने के लिए आपको TVC upon Q करना होगा और TFC निकालना है तो एक formula उसका ये भी बनता है आप इसे cross multiply करके निकाल सकते हैं यानि TFC equal to AFC into Q और अगर आपको TVC निकालना है तो आप ABC into Q करेंगे ठीक है और हाँ MC MC का मदब होता है marginal cost जैसा कि आपने previous chapter में discuss किया था भी previous topics में MR यानि marginal revenue MT यानि marginal product same as MC का मदब marginal cost और अगर हमें MC निकालना है तो TCN minus TCN minus 1 और हाँ अगर हम Sigma MC करते है तो यहाँ पर TP या TR नहीं आता बलकि MC को आप add करेंगे तो TVC आएगा ओके ध्यान रखेगा यह तीन अलग-अलग different chapters है जनके आपने formulas को समझा अब हम यहाँ पर next chapter की बारे में बात करते हैं जो next chapter है जो आप ध्यान से देखिएगा elasticity of demand elasticity of demand elasticity of demand के अगर हम formula के बात करें तो सबसे पहले एक method है आपका proposed rate method अगर हमें proposed rate method से elasticity of demand निकालना है तो उसका formula होता है ed equal to minus delta q upon delta p into p by q अब एक मात और ना को जाता तो यहाँ पर minus का sign क्यों आया ध्यान रखिएगा price और demand में हमेशा inverse relation होता है जिसकी वज़ा से यहाँ पर negative sign आता इसका मतब यह हुआ कि price बढ़ती है तो demand कम हो जाती है price गटने पर demand बढ़ जाती है okay that's why हम यहाँ पर minus use करेंगे और delta q का मतलब है change in quantity demand ओके और delta q निकालने का तरीका q1 minus q q1 का मतलब है current demand और q का मतलब होता है previous demand current demand का मतलब होता है present demand next रहम बात करते है delta p delta p का मतलब है change in price यानि price में होने वाला परिवर्तन और delta p calculate करना है तो p1 minus p p1 का मतलब है current price जो अभी है यानि present price और p का मतलब होता है previous price जो पहले से है ओके तो यह हो गया आपका proposed method next है आपका next आपका method है percentage method इसमें अगर आपको elasticity of demand निकालना है तो minus percent change in demand upon me percent change in price अगर आपको percent change in demand calculate करना है तो उसके लिए आप क्या करेंगे उसके लिए formula होगा q1 minus q upon me q into 100 और अगर आपको percent change in price चाहिए तो उसके लिए आप क्या करेंगे p1 minus p upon me p into 100 ध्यान रखिए का इनसे दोनों percentage में आएंगे और फिर आप दोनों को रखके divide करेंगे और यह आपका यहाँ पर answer आजएगा ठीक है तो यहाँ पर इसमें इलास्टिस रडियो डिमांड तक सारे फार्मॉलास दिसक्स कर लिए है क्योंकि space का shortage है इसमें तो अभी मैं आपको आगी का elasticity of supply के topic के बारे में हम बबनाएंगे तब तक आप इसे फटा-फट नोट कर लिजे और इसकी screenshot लिलो बाकी का मैं भी आपको just आपको clear करते हूँ ठीक है students समलोग theory of supply chapter में जो numerical का topic है वो topic है elasticity of supply ध्यान रखिएगा जिस तरह से आपने elasticity of demand के formula को समझा same as आप यहाँ पे elasticity of supply के बारे में जानेंगे इसके भी दो method है proportionate method इसके थुरू अगर हमें ES निकालने है यानि elasticity of supply तो formula है delta q ध्यान रखिए का यहाँ पे negative sign नहीं आता है क्योंकि price और supply में हमें इसा positive relation होता है ठीक है वहाँ पे हम as a consumer अपने आपको treat करते है यहाँ पे हम as a producer as a seller और ध्यान रखिए का आता है तो delta q का मतब होगा यहाँ पे change in quantity supply और delta q को calculate करने का तरीका q1 minus q यहाँ पे q1 का मतब है current quantity supply जबकि q का मतब यहाँ पे previous quantity supply है delta p यानि की change in price और delta p calculate करने का तरीका p1 minus p p1 का मतब है यहाँ पे current price जो अभी है और p का मतब है यहाँ पे previous price जो पहले से था तो यह तो होगया आपका proportionate method next percentage method अगर आप percentage method से calculate करेंगे तो e is equal to percent change in quantity supply then divide by percent change in price और इन केस अगर यह हमें नहीं दिये हुए है तो percent change in quantity supply को calculate करने का तरीका q1 minus q upon me q into 100 और आपका answer इसमें percent में आएगा then आपको percent change in price निकालना है तो उसके लिए तरीका p1 minus p upon me p into 100 और यह भी percentage में आएगा और फिर आप इन दोनों percentage को divide करेंगे और आपका answer calculate हो जाएगा ठीक है तो आपने देखा कि हमने इस पूरी वीडियो सीरीज में आपने पूरे all formulas को discuss किया जो कि micro economics में काफी helpful है काफी important है काफी questions इसमें से आपके put up होंगे exam में और यह काफी आपको help करेंगे formulas ठीक है तो आपने बहुत अच्छे से इसे prepare करना है आपने I hope इसे note कर लिया होगा copy में आपको इसके numerical की practice भी करनी है आगे हम इसके numerical की questions भी discuss करेंगे chapter wise तो आपको काफी help मिलेगी इसमें तो आप लोग इसे note कर लिजेगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो definitely आप इसे like करें subscribe करें और bell icon को जरूर रबाएं और हाँ आप इसे उन सभी students तक share करें जिसको इसको इसकी नीज है काफी valuable content हम आपको available करवाते रहेंगे आप लोगों कुछ तरह से इस तरह का benefit आपको मिलता रहेगा आज की लेट है